10वीं कक्षा में दाखिला लेने वाले छात्रों को स्कूल के स्टॉक से ही मिलेंगे टेबलेट। निदेशालय ने सभी डीईओ को जारी किए गाइडलाइन। राजकीय स्कूलों में नए सत्र से 10वीं कक्षा में एडमिशन लेने वाले स्टूडेंट्स को स्टॉक से ही टेबलेट दिए जाएंगे। इनके माध्यम से ही विद्यार्थियों को पढ़ाई करनी होगी। टेबलेट वितरण के लिए निदेशालय ने सभी डीईओ नई गाइडलाइन जारी की है। निदेशालय ने इससे पहले निर्देश जारी किए थे कि परीक्षा खत्म होने से पहले स्टूडेंट्स से टेबलेट वापस ले लिए जाएं। अब निदेशालय ने टेबलेट वितरण को लेकर नए सत्र से गाइडलाइन जारी की है। इसके तहत 10वीं कक्षा में जो नए विद्यार्थी एडमिशन लेंगे उन्हें स्कूल स्टॉक में उपलब्ध टेबलेट दिए जाने हैं। टेबलेट भी पहले आओ पहले पाओ प्राथमिकता पर दिए जाने हैं। राजकीय स्कूलों में पढ़ने वाले कोई स्टूडेंट अगर फेल हो जाता है तो उसे पुराने टेबलेट से ही पढ़ाई करनी होगी। उस स्टूडेंट को उसी टेबलेट से पढ़ाई करनी होगी जो उसे पहले मिला था। बारहवीं में आने वाले स्टूडेंट्स ग्यारहवीं वाले टेबलेट से पढ़ाई करेंगे। डीईओ वी के कौशिक ने बताया कि जिन विद्यार्थियों को प्रोविजनल दाखिला दिया जाएगा उन्हें विद्यालय में उपलब्ध स्टॉक में से टेबलेट दिए जाने हैं। इन विद्यार्थियों को टेबलेट देते समय अवसर पोर्टल के माध्यम से सुनिश्चित करेंगे कि संबंधित विद्यार्थी द्वारा अपना टेबलेट व सिम पुराने स्कूल में वापस कर दिया गया था। जिनके टेबलेट गुम व चोरी हो गए तो उन्हें एफआईआर की कॉपी पुराने स्कूल से जमा करानी होगी। इतना ही नहीं, अगर किसी स्टूडेंट ने ग्यारहवीं कक्षा में किसी और स्कूल में प्रोविजनल एडमिशन लिया है, वह फेल होने पर वापस अपने स्कूल जाता है, वह नए विद्यालय से प्राप्त टेबलेट सिम को वापस करेगा। रिजल्ट आने के बाद ग्यारहवीं में एडमिशन नहीं लेता तो उसको भी टेबलेट व सिम वापस करना होगा। अगर ऐसा नहीं करता है तो उसके ऊपर कार्रवाई होगी।